नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है और मैं हूं Dr.pankaj shukla। दोस्तों, ये जो खूबसूरत सा फ्लावर देख रहे हैं ये adenium का है। और दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि ये तीन वर्ल में इसका जो पेटल्स होते हैं, माने पेटल्स की तीन वर्ल्स हैं, तो ये सबसे ज़्यादा खूबसूरत देखने में लगता है। और दोस्तों ये वाला जो फ्लावर आप देख रहे हैं ये दो वर्ल में है, माने इसमें पेटल की केवल दो ही वर्ल्स होती हैं। दोस्तों ये दोनों प्लांट्स हमारे ग्राफ्टेड हैं। बहुत सारे हमारे दोस्तों व्यूअर्स पूछते हैं कि adenium की पहले रिपोटिंग करनी चाहिए या पहले प्रूनिंग करनी चाहिए। दोस्तों ये februuary का महीना है, तो adenium का जितना भी काम है वो आपको इसी वाले महीने में करना है, क्योंकि अभी तक हमारा जो प्लांट था ये डॉर्मेंसी में था और ये अपने जीवन को बचा रहा था, लेकिन अब टाइम इसका आ गया है। तो दोस्तों सबसे पहले तो ये बात यह है कि इसकी डॉर्मेंसी ब्रेक करनी है। आपके पास जितने भी adenium हैं उनमें सबसे पहले पहला काम ये करना है कि आपको इन्हें पानी नहीं देना है। आप हमारा गमला देख रहे होंगे, ये बिल्कुल सूखा हुआ गमला है। और जितने भी adenium हैं इनकी चाहे पत्ती सूख गई हों या पत्तियां पीली पड़ गई हों, सभी पत्तियों को आपको रिमूव कर देना है। आ, दोस्तों adenium की प्रूनिंग दो प्रकार से होती है, एक हार्ड प्रूनिंग होती है और एक सॉफ्ट प्रूनिंग होती है। दोस्तों दोनों प्रकार की प्रूनिंग के बारे में हम आपको बताने वाले हैं, इसलिए वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहें। ये वाला जो आप प्लांट देख रहे हैं ये हमने कटिंग के द्वारा बनाया हुआ है और रूट को टीन टोन किया था। देखिए कितनी खूबसूरत इसमें रूट्स डेवलप हो गई हैं। सबसे बड़ी बात ये होती है कि अगर आप adenium को कटिंग से उगाते हैं तो उसका कार्डेक्स बहुत मोटा नहीं होता है। दोस्तों देखिए ये वाला adenium जो सबसे शुरुआत में जो फ्लावर दिखाया था ये इसी में खिलता है और इसको दबा दबा के देख रहे हैं। आपके पास जो भी adenium हो उसको कार्डेक्स को आपको दबा के देखना है और जो भी ऊपर रूट्स हैं उनको दबा करके आपको देखना है। दोस्तों यहाँ पे देखिए अभी इसमें लीफ प्राइमोडिया नहीं आई हैं। लीफ प्राइमोडियो प्राइमोडिया से पहले ही आपको इसकी सॉफ्ट प्रूनिंग करनी है। आपको विशेष इस बात का ध्यान रखना है कि इस समय आपको सबसे पहले प्रूनिंग करनी है और बाद में इसकी रिपोटिंग करनी है, क्योंकि अगर आप प्रूनिंग और रिपोटिंग दोनों एक साथ काम करेंगे तो पौधा डबल साख में आ जाएगा और पौधा झटका खा जाएगा। इसलिए सबसे पहले आपको ये काम करना है कि जितनी भी इसकी सूखी पत्तियां हैं इन पत्तियों को हटा देना है और हटाने के बाद में इसकी आपको सॉफ्ट प्रूनिंग या हार्ड प्रूनिंग, अगर आप कटिंग चाहते हैं और आपके पौधे में बहुत मोटी मोटी हेल्दी हेल्दी ब्रांचेज हैं तो आप उसकी हार्ड प्रूनिंग कर दें, और अगर आपके पास ब्रांचेज कम हैं तो आप इसकी सॉफ्ट प्रूनिंग करें। सॉफ्ट प्रूनिंग से मतलब ये है कि ऊपर से थोड़ा सा हिस्सा आपको कट करना है। दोस्तों देखिए इसका कार्डेक्स कितना खूबसूरत है और खूबसूरत कार्डेक्स की सबसे बड़ी बात ये होती है कि इसमें जो है हरी हरी धारियाँ पड़ जाती हैं। अब आप यहाँ पर देखिए कि हम इसकी सॉफ्ट प्रूनिंग कर रहे हैं क्योंकि हमारे इस adenium में बहुत ज़्यादा ब्रांचेज नहीं हैं, तो ऊपर से एक या दो इंच नीचे तक आपको जितने भी पॉइंट हैं उनको सबको कट कर देना है। ये ज़रूरी नहीं है कि दो इंच ही आपको कट करना है, आप एक इंच भी आधा इंच भी कट कर सकते हैं, जैसी कंडीशन हो उस हिसाब से आपको इसको प्रून करना है। और इसके ऊपर से आपको एंटी फंगल लगा देना है।
एंटी फंगल लगाने से होता है कि इसका जो चूँकि लेटेक्स जो होता है, जो इसका पानी निकलता है, ये पानी एंटी फंगल के साथ टाइमली सूख जाएगा और यहाँ पर से जो है स्टम ब्लॉक हो जाएगा और ऊपर से जो कॉन्टैक्ट फंजीसाइड है वो इसमें घुस नहीं पाएगा। अडेनियम की सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि ये बहुत जल्दी फंगस से इन्फेक्टेड हो जाता है। क्योंकि एक सकुलेंट प्लांट होता है, अपना सारा पानी और सारा खाना ये स्टोर करता है अपने कॉर्डेक्स में। तो अगर आप इसमें ज़्यादा पानी दे देते हैं तो फिर दिक्कत आ जाती आ जाती है कि कहीं पर से अगर जो है फंगस ग्रो हो जाता है तो इसमें रूट राट की बड़ी जल्दी प्रॉब्लम हो जाती है। और इसमें अभी आप ध्यान से देख लें, हो सकता हो कहीं न कहीं पे आपको स्टम राट भी आपको दिखाई पड़ जाए। तो ये सबसे बड़ी केयर की बात यह है कि आपको पानी कम से कम देना है इस टाइम, और आपको सबसे पहले जो है इसकी प्रूनिंग करनी है, चाहे आप सॉफ्ट प्रूनिंग कर लें चाहे हार्ड प्रूनिंग कर लें। इसके कम से कम पंद्रह दिन बाद जब इसमें थोड़ी सी लीव्स आपको दिखाई पड़ने लगें तब फिर आपको इसको रिपोर्ट करना है। दोस्तों रिपोर्ट पे भी हम जो है वीडियो बनाएंगे। हमारे पास लगभग बीस से पच्चीस अडेनियम है। देखिए दोस्तों, इस वाले अडेनियम की हम हार्ड प्रूनिंग कर रहे हैं क्योंकि इसकी स्टम की कटिंग को लगाया जा सकता है, तो हमने कटिंग के लिए ये स्टम बचा लिया है। और हालांकि इसकी पत्तियां कुछ हरी भी हैं कुछ पीली भी हैं, लेकिन हम सबकी इसकी सॉफ्ट प्रूनिंग कर देंगे जिससे कि इसमें नई नई ब्रांचेज निकलेंगी। इससे फ़ायदा ये होता है कि ऊपर वाले हिस्से में ऑक्सिन नाम का एक हार्मोन बनता है जो पत्तियों को, नई नई पत्तियों को निकालता है। तो सबसे बड़ी बात ये होती है कि जब आप पौधे को प्रून करते हैं तो पौधा थोड़ा सा स्ट्रेस में आ जाता है और नई नई लीव्स को डेवलप करता है। इसलिए सॉफ्ट प्रूनिंग समय समय पे करते रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। दोस्तों अगर आप गार्डनर हैं तो आपने निश्चित रूप से अडेनियम लगाया ही होगा। तो इसकी सबसे बड़ी खास बात ये होती है कि इसकी जो पॉटिंग मिक्स बनाते हैं उसमें आपको विशेष ध्यान रखना होता है कि उसमें आपको कोई भी इस प्रकार की चीज़ नहीं मिलानी है जिससे कि पानी होल्ड हो। जैसे बहुत सारे लोग राय देते हैं कोकोपीट मिलानी चाहिए, तो अडेनियम की पॉटिंग मिक्स में कभी भी कोकोपीट नहीं मिलानी चाहिए। अडेनियम की पॉटिंग मिक्स में अधिकतम मात्रा में आपको रिवर सैंड मिलानी चाहिए जिससे कि वाटर होल्ड कभी न हो और पानी नीचे की तरफ जो है वो खिसकता हुआ चला जाए। दोस्तों अभी हमारे चैनल पे अगर आप नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सारी रूट्स को इसी प्रकार से देख लें। जहाँ पे भी अगर थोड़ा सा हल्का सा आपको ऐसा लग रहा है कि यहाँ से फंगल इस पर घुस सकते हैं, वहाँ पे आप इस प्रकार से इसको लॉक कर सकते हैं। दोस्तों जितने वीड्स हैं उनको भी आपको निकाल देना है और अभी इसमें किसी प्रकार की कोई आपको गुड़ाई उड़ाई नहीं करनी है, पंद्रह दिन बाद ही इसमें कुछ करेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो में। आप सभी लोगों का दिन शुभ दिन शुभ और मंगलमय हो। आप सभी लोगों को नमस्कार, आप सभी लोगों का हार्दिक धन्यवाद।